Good morning dear children आज हम हिंदी में twenty and five twenty five page number की रीडिंग करेंगे, ठीक है? तो देखिए फ़र्स्ट पिक्चर में क्या दिख रहा है आपको? एक बॉय है, वो क्या कर रहा है? एक्सरसाइज तो इंग्लिश में एक्सरसाइज बोलते हैं और हिंदी में उसको बोलते हैं क स र त, कसरत कर। कसरत कर, यानी एक्सरसाइज करो। एक्सरसाइज करने से क्या होता है, हम, हमारी हेल्थ अच्छी रहती है, हम हेल्दी बनते हैं, है ना? यस नेक्स्ट is ग र द न गर्दन, म त मत, झटक झटक, गर्दन मत झटक। ये जो बॉय है, इसकी ये नेक है, इसको झटको नहीं बोल रहे हैं, ठीक है? नेक्स्ट is उपवन उपवन तक तक, चल चल। उपवन तक चल। उपवन क्या होता है? गार्डन को उपवन बोलते हैं, पार्क है ना? तो इसमें क्या है? बगीचा है ये। तो इसमें बहुत सारे फूल हैं और प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं और एक गर्ल है, वहाँ उपवन में वो गई है, तो उससे बोल रहे हैं उपवन तक चलो। ब र ग द, ब र ग द, बरगद, पर पर, म त मत, चढ़ चढ़, बरगद पर मत चढ़। ये पेड़ है, बॉय है, इसको बोल रहे हैं कि पेड़ पे मत चढ़ो, क्योंकि पेड़ पे चढ़ेगा तो वो गिर भी सकता है ना। तो बरगद के पेड़ पर मत चढ़ो। बरगद को इंग्लिश में हम बोलते हैं बैनियन ट्री, और ये बैनियन ट्री जो है, ये वाला जो ट्री है, ये हमारा नेशनल ट्री भी है, ठीक है। और देखो बेटा, नेक्स्ट है अमर, अमर तरकश, तरकश रख। इस बॉय का नाम अमर है और मैंने आपको पहले भी बताया था, जिसमें हम क्या डालते हैं, अपने क्या डालते हैं, आपने श्री राम को देखा था ना, तीर चलाते थे, वो उसमें तरकश में रखते हैं उसको, है ना। ये है तरकश जिसमें तीर रखते हैं, ठीक है। तो अमर तरकश रख, अमर बॉय का नाम है अमर, तुम तरकश को रखो, ठीक है। नेक्स्ट is शबनम शरबत चख। इस गर्ल का नाम है शबनम, इस गर्ल का नाम है शबनम, और उसको क्या बोलने को, चखने को बोल रहे हैं, शरबत। शबनम, शबनम शरबत, शरबत चख चख, शरबत है ना, जूस पी रही है वो, ठीक है। नेक्स्ट is अदरक, अदरक मत मत चख चख, अदरक नहीं चखो। अदरक में क्या होता है, मिर्च जैसी होती है, देखो ये है अदरक है ना, इससे आपको अदरक मत चखो बोल रहे हैं, ठीक है, मत चख, क्योंकि इसमें हल्की हल्की सी मिर्च सी लगती है। नेक्स्ट is दमकल, दमकल पर मत मत चढ़ चढ़। दमकल क्या होता है, फायर इंजन को दमकल बोलते हैं। ये बॉय फायर इंजन पे चढ़ रहा है ना, इसको मना कर रहे हैं कि दमकल पर मत चढ़ो, ठीक है।
तो बच्चों, हमने इस पेज की रीडिंग करी। अब आपको क्लास वर्क में क्या करना है पता है? क्लास वर्क में आपको करना है, ये यहाँ एट सेंटेंसेस है ना, इनमें से कोई भी चार वाक्य अपनी नोटबुक में लिखना, कोई भी, ठीक है? ये वाले ये वाले, कोई भी आप चार, सिर्फ़ चार वाक्य लिखने हैं आपको अपनी नोटबुक में, ये आपका क्लास वर्क है, ठीक है ना? और होमवर्क में आपको क्या करना है, होमवर्क में देखो, मैम ने यहाँ पे नोटबुक में किया हुआ है ना। देखो बेटा, मैंने थोड़ा चेंज किया है। अब आप आज तक डेट यहाँ राइट हैंड साइड में डालते थे ना, अब आप लेफ़्ट हैंड साइड में डेट डालोगे, ठीक है? टेन सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ डेट डालोगे और यहाँ वेदर ड्रॉ करोगे, ठीक है? और ऐसे होमवर्क लिखोगे, समान शब्द मिलान करो। इसमें आपको क्या करना है, जो जो समान शब्द हैं, जो एक जैसे शब्द हैं, उनको मैच करना है। जैसे मैम आपको बताएगी, आप अब तो आपको पढ़ना आ गया है। बर्तन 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 को किससे मैच करोगे? बर्तन से। अब ढूंढो कहाँ है बर्तन, ये है ब से बर्तन, तो आप इसको ऐसे मैच करोगे। प न घट, पनघट मैंने आपको बताया था, वाटरिंग प्लेस होता है, पानी मिलता है यहाँ। प न घट को पनघट को मैच करोगे आप। इसी तरह पूरी एक्सरसाइज करोगे। ये आपका होमवर्क है और this is your class work. इसमें से कोई भी चार सेंटेंस आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं, ठीक है? फिर से नई क्लास में मिलते हैं। Bye bye.